जय हिंद साथियों, आप सभी का फिर से एक बार अपने YouTube channel computer Gyan classes में स्वागत है। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्रिपल सी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और जैसा कि आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला जनवरी मंथ का, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। कृपया वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन आता है उसमें लिखा गया है क्लाउड कंप्यूटिंग में क्लाउड का तात्पर्य क्या है। तो पहले क्वेश्चन में जो हमारा राइट आंसर होगा वो हमारा होगा यहाँ पर क्लाउड कंप्यूटिंग में क्लाउड का संबंध मतलब इंटरनेट, मतलब होता है इंटरनेट से होता है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हमारा क्या होगा, इंटरनेट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इंटरनेट मेल के द्वारा प्रयोग किए जाने वाला प्रोटोकॉल क्या है? तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा एच टी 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 पी, मतलब hyper text transfer protocol. H T T P hyper text transfer protocol, ये जो है इंटरनेट मेल के द्वारा प्रयोग किए जाने वाला प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इसमें हमारा क्वेश्चन है इंटरनेट पर किस प्रोटोकॉल के द्वारा एक यूजर से दूसरे यूजर पर, मतलब एक यूजर दूसरे कंप्यूटर से फाइल प्राप्त करता है। इंटरनेट पर किस प्रोटोकॉल के द्वारा एक यूजर दूसरे कंप्यूटर से फाइल प्राप्त करता है? तो यहाँ पर हमारा जो प्रोटोकॉल वर्क करता है वो है F T P, file transfer protocol. इस प्रोटोकॉल के द्वारा हम किसी भी फाइल को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में भेज सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सभी वेब ब्राउज, सभी वेब एड्रेस शुरू होते हैं। तो नेक्स्ट चौथे क्वेश्चन में लिखा गया है सभी वेब एड्रेस शुरू होते हैं। तो जैसा कि आप लोगों ने जितनी भी बार मतलब कि कोई भी वेबसाइट वगैरह को सर्च किया होगा तो वहाँ पर ऐसे लिख करके आता है H T T P S colon double slash W W W dot, फिर वैसे आता है जैसे सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम कर देते हैं। तो यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि ये एच टी टी पी और ई एस से शुरू होता है और यहाँ पर कॉलन होता है, फिर डबल स्लैश होता है। तो इसमें देखिए ये वाला आंसर हमारा राइट है, इसमें यस नहीं लगा है, ठीक है। वैसे कभी-कभी एग्जाम में आ जाता है एच टी टी पी और यस, है ना। इसमें जो है यस का क्या तात्पर्य है, तो यस का तात्पर्य होता है सिक्योर से। यस का तात्पर्य किससे होता है, सिक्योर से होता है। तो इसमें हमारा राइट आंसर होगा ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। गूगल क्रोम में न्यू टैब ओपन करने का शॉर्टकट की क्या है, मतलब न्यू टैब का शॉर्टकट की क्या होता है। तो वैसे गूगल क्रोम में नया टैब लाने के लिए आपको कंट्रोल प्लस टी बटन दबाना पड़ेगा, जिससे एक विंडो में नया टैब ओपन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सर्च इंजन नहीं है? तो यहाँ पर चार सर्च इंजन के नाम दे रखे हैं। वैसे इन चार ऑप्शन में से एक सर्च इंजन नहीं है, तीन सर्च इंजन है और एक नहीं है, तो वही हमको सर्च करना है, मतलब इसमें से खोजना है। तो Google Chrome, web crawler, Excite और सेंटिया ए एन एस। तो यहाँ पर सर्च इंजन जो हमारा ये तीनों है और ये सेंटिया ए एन एस जो है ये हमारा सर्च इंजन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
निम्न में से कौन वेब ब्राउज़र नहीं है? निम्न में से कौन वेब ब्राउज़र नहीं है? तो यहाँ पर Netscape Navigator, Internet Explorer, Mosaic, ये तीनों हमारे वेब ब्राउज़र हैं। और ये डब्लू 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 जो लिखा गया है वर्ल्ड वाइड वेब, ये हमारा वेब ब्राउज़र नहीं है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। डाउनलोड लिस्ट का शॉर्टकट की, तो यहाँ पर डाउनलोड लिस्ट देखने के लिए आप शॉर्टकट की जो है गूगल क्रोम में देखेंगे तो कंट्रोल प्लस जे से डाउनलोड लिस्ट आती है, और हिस्ट्री के लिए अगर आप देखेंगे तो कंट्रोल एस से आता है। इससे क्या होता है, आपकी हिस्ट्री पता चलती है आपने क्या क्या सर्च किया है। ठीक, तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा होगा डाउनलोड लिस्ट का control plus J. Next question पर चलते हैं। डाउन ब्राउजिंग को स्टॉप करने, ब्राउजिंग को स्टॉप करने का शॉर्टकट बटन है। तो यहाँ पर ब्राउजिंग जो करते हैं आप उसको अगर स्टॉप करना चाहते हैं तो उसके लिए हम कौन सी की दबाते हैं, उसके लिए स्केप की दबाते हैं। कौन सी की दबाते हैं? स्केप की दबाते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ईमेल एड्रेस कितने भाग से मिलकर बना होता है? तो जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कई बार ईमेल जैसे यहाँ पर लिखा गया है, एक ईमेल आईडी रमेश एक दो तीन at the rate Gmail dot com. तो यहाँ पर ये जो चीज़ है इसको हम बोलते हैं डोमेन नेम बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? डोमेन नेम बोलते हैं। और ये जो हमारा है इसको हम बोलते हैं यूज़र नेम बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? यूज़र नेम बोलते हैं। और ये जो सिंबल है ये एट दी रेट का सिंबल बना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारी ईमेल आईडी है वो दो भाग से मिलकर बनी होती है। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा हो जाएगा ए वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रेजेंटेशन को स्टॉप करने का शॉर्टकट की क्या है? तो यहाँ पर प्रेजेंटेशन को स्टॉप करने का शॉर्टकट बटन है वो आपकी है स्केप की है। आप स्केप की बटन प्रेस करके प्रेजेंटेशन को रोक सकते हैं, या फिर आप राइट बटन माउस से क्लिक करके इंड ऑप्शन पर क्लिक करके इंड ऑप्शन पर क्लिक करके उसको प्रेजेंटेशन को रोक सकते हैं। तो राइट आंसर हमारा जो होगा ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चुनी गई स्लाइड को प्रेजेंटेशन में प्रस्तुत करने के लिए प्रयोग करते हैं। तो चुनी गई स्लाइड अगर जैसे कहने का मतलब है प्रेजेंटेशन में अगर 10-20 स्लाइड हैं और आप उसमें से केवल चुनी गई स्लाइड को प्रेजेंटेशन में दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कस्टम स्लाइड शो ऑप्शन का प्रयोग करना पड़ेगा। ठीक, तो राइट आंसर हमारा ये हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इंटरनेट एक नेटवर्क है। यहाँ पर क्वेश्चन है इंटरनेट एक नेटवर्क है, तो इंटरनेट जो है किसका नेटवर्क है? ये नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क, मतलब बहुत से नेटवर्कों का एक नेटवर्क होता है और वो है इंटरनेट, जिसमें सारे कंप्यूटर जुड़े होते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट के लिए आवश्यक है। एक इंटरनेट के लिए आपके पास इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर अकाउंट होना चाहिए, एक कंप्यूटर होना चाहिए वो भी मॉडेम के साथ कनेक्ट होना चाहिए, टेलीफोन लाइन केबल होना चाहिए, और मतलब यहाँ पर ऑल ऑफ these का ऑप्शन है। तो राइट आंसर हमारा जो होगा ये हो जाएगा, क्योंकि हमें सबकी ज़रूरत होती है एक इंटरनेट कनेक्शन के लिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
इंटरनेट और डब्लू डब्लू दोनों एक समान है। इंटरनेट और डब्लू डब्लू दोनों क्या है, एक समान है, ये आपका फॉल्स हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ईमेल का कौन सा भाग भेजे जा रहे दस्तावेज के बारे में सूचना देता है? ईमेल का कौन सा भाग भेजे जा रहे दस्तावेज के बारे में सूचना देता है? तो वो हमारा है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट ही प्रदर्शित करता है कि आप क्या मैटर भेज रहे हैं। ठीक, क्रिस सी आर आई एस का संबंध किससे है? तो वैसे सी आर आई एस का पूरा नाम होता है central railway central railway information system. तो जैसा कि आपको फुल फॉर्म में ही नज़र आ गया होगा कि रेलवे यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा रेलवे, क्योंकि सी आर आई एस का मतलब होता है सेंट्रल रेलवे इंफॉर्मेशन सिस्टम। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का पहला प्राचीनतम सर्च इंजन कौन है? तो विश्व का सबसे पहला या बोला जाए प्राचीनतम सर्च इंजन वो हमारा आर्ची है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ट्विटर में टी का तात्पर्य है, तो ट्विटर में टी का तात्पर्य यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर आपका टाइपिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटरनेट एक अकेला बहुत बड़ा नेटवर्क है। वैसे इंटरनेट जो है अकेला नहीं है, वो बहुत से नेटवर्कों का नेटवर्क है, इसलिए हमारा यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फुल डुप्लेक्स का उदाहरण है, ये ट्रांसमिशन से क्वेश्चन आया है। फुल डुप्लेक्स क्या होता है, हाफ डुप्लेक्स क्या होता है, सिंप्लेक्स क्या होता है। जैसे सिंप्लेक्स, सिंप्लेक्स का मतलब होता है जिसमें डाटा का संचरण केवल एक ही दिशा में हो, मतलब डाटा या तो जाए या तो आए, तो उसको बोलते हैं सिंप्लेक्स। और हाफ डुप्लेक्स का मतलब एक समय में आता है डाटा और दूसरे समय में मतलब सिग्नल जो है जाता है, तो इसको बोलते हैं हाफ डुप्लेक्स। और फुल डुप्लेक्स का मतलब होता है एक ही समय में जाएगा भी और एक ही समय में मतलब भेज भी सकते हैं डाटा को और एक ही समय में प्राप्त भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर फुल डुप्लेक्स का उदाहरण हमारा हो जाएगा, वो होगा टेलीफोन हो जाएगा। तो राइट आंसर इसका क्या होगा, टेलीफोन होगा, क्योंकि हम एक ही समय पर दोनों लोग बात कर सकते हैं, इधर और उधर दोनों लोग। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, अबंतु ओएस में डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र क्या है? अबंतु एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें डिफ़ॉल्ट वेब उस वेब ब्राउज़र जो चलता है उसमें चलता है मोजिला फायरफॉक्स चलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है I P V four का एड्रेस कितने बाइट का होता है? ध्यान रखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन बाइट कह रहा है, बिट नहीं पूछ रहा है। तो जैसा कि आप सबको पता होगा I P V four जो होता है ये बत्तीस बिट का होता है। कितने बिट का होता है? बत्तीस बिट का होता है। तो इसको हम बाइट में बदलेंगे तो बत्तीस, उसके बाद इसको भाग दे देंगे आठ से, तो यहाँ पर आ जाएगा चार, तो ये हो जाएगा चार बाइट का। तो राइट आंसर हमारा जो होगा यहाँ पर ये हो जाएगा चार। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कंप्यूटर का फिजिकल एड्रेस होता है, तो कंप्यूटर का फिजिकल एड्रेस मैक एड्रेस को कहा जाता है और इसका जो पूरा नाम होता है वो होता है मीडिया एक्सेस control, media access control होता है इसका पूरा नाम। तो राइट आंसर हमारा मैक हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आधार सीडिंग की स्थिति जानने के लिए किस सेवा का उपयोग करते हैं? आधार सीडिंग जानना है यदि आपको तो आप जो है इस सेवा का उपयोग करते हैं, क्यू एस ए एम सेवा का उपयोग करते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में किसी व्यक्ति को चिन्हित करने के लिए किस प्रतीक का प्रयोग करते हैं? तो व्हाट्सएप ग्रुप में यदि किसी व्यक्ति को आप मेंशन करना चाहते हो तो उसको एट द रेट सिंबल से मेंशन करते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, आई आई ओ टी का पूरा नाम क्या है? तो आई आई ओ टी का पूरा नाम जो होगा यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा इंडस्ट्रियल इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, आई ओ टी का मतलब होता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, यदि डबल आई है तो इंडस्ट्रियल इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। किस प्रक्रिया में प्लेन टेक्स्ट सिफर टेक्स्ट में बदलता है? जैसा कि आप लोगों ने क्रिप्टोग्राफी पढ़ी होगी, क्रिप्टोग्राफी में होता क्या है, एक होता है इंक्रिप्शन, एक होता है डिक्रिप्शन। तो यहाँ पर प्लेन टेक्स्ट को बदला जाएगा सिफर टेक्स्ट में और ये प्रक्रिया होती है इंक्रिप्शन में। ठीक, और सिफर टेक्स्ट जो होता है वो प्लेन टेक्स्ट में बदलता है, वो होता है डिक्रिप्शन में, लेकिन यहाँ पर जो कह रहा है उसका राइट आंसर हमारा होगा इंक्रिप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which is the weakest password, कह रहा सबसे कमजोर पासवर्ड कौन सा है? तो जैसा कि आप सबको पता होगा पासवर्ड जो है छः से आठ अंक अक्षर, अंक अक्षर और नंबर का होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये हमारा स्ट्रांग है, ये भी स्ट्रांग है और ये वीक है और ये भी स्ट्रांग है, तो इसमें राइट आंसर हमारा होगा दिल्ली डबल एट, ये हमारा सबसे कमजोर पासवर्ड है, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूज़र नेट क्या है? वैसे यूज़ नेट को यूज़र नेट भी कहा जाता है और इसको न्यूज़ ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है या फिर डिस्कशन ग्रुप के नाम से भी जानते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुराग कंप्यूटर किस देश में विकसित हुआ है? ठीक, तो ये किस देश में हुआ है? ये हमारे अपने इंडिया देश में हुआ है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्यूआर कोड में कितने नंबर एकत्रित किए जा सकते हैं? तो कि क्यूआर कोड में जो होता है वो सात हज़ार नवासी नंबर स्टोर किए जाते हैं। यदि वहीं पर बार कोड की बात आती है तो बार कोड में आप जो है तीस नंबर स्टोर कर सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which is the processing device, मतलब which is a processing device, इसमें से प्रोसेसिंग डिवाइस क्या है? तो जैसा कि आप सबको पता होगा प्रोसेसिंग डिवाइस वही हो सकती है जिसके अंदर एक सीपीयू लगा हो। तो माउस और कीबोर्ड प्रिंटर के अंदर सीपीयू होता नहीं है और टैबलेट के अंदर सीपीयू होता है। ठीक, प्रोसेसर होता है, तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, टैबलेट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
लाइव वीडियो किसके साथ स्ट्रीम कर सकते हैं? अमेज़ॉन, फेसबुक, यूट्यूब और बोथ ए एंड सी। तो यहाँ पर हम लोग फेसबुक और यूट्यूब दोनों के साथ जो है लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं, लाइव आ सकते हैं। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ये वाला, ठीक। वैसे यहाँ पर बोथ ए एंड सी लिखा गया, ये बी होना चाहिए, ठीक है, बोथ बी एंड सी, मतलब हमारा फेसबुक और यूट्यूब दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। किस प्रकार के खाते पर बैंक ब्याज नहीं देता है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा करंट अकाउंट, क्योंकि करंट अकाउंट जो होता है इसमें जमे पैसे पर, मतलब जो पैसा जमा रहता है उस पर बैंक किसी भी प्रकार का इंटरेस्ट प्रोवाइड नहीं करता है, बल्कि उससे चार्ज काटता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से कौन सा ई वैलेट का उदाहरण है? तो ई वैलेट का उदाहरण जो है हमारा वो हो जाएगा फ़ोन पे और पेटीएम हो जाएगा। गूगल नहीं हो सकता, गूगल पे नहीं है क्योंकि गूगल पे डायरेक्ट अकाउंट से पेमेंट कटवाता है, ठीक। और यहाँ पर फ़ोन पे और पेटीएम में जो होता है इसमें ई वैलेट का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा होगा both A and B. Next question पर चलते हैं। केवाईसी का पूरा नाम क्या है? तो केवाईसी का पूरा नाम यहाँ पर हो जाएगा आपका know your know your customer हो जाएगा, नो योर कस्टमर। तो आपका राइट आंसर होगा ये बी वाला, नो योर कस्टमर, मतलब अपने ग्राहक को जानो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फुल फॉर्म ऑफ जेपीईजी, मतलब जेपीईजी का पूरा नाम क्या होता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप हो जाएगा, joint photographic expert group, right answer हमारा हो जाएगा बी वाला, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यूएसएसडी के द्वारा ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं। जैसा कि आप सबको पता होगा कि हम लोग यूपीआई से यूपीआई से यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई सेवा के द्वारा जो है ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, ठीक है। और वहीं पर यूएसएसडी के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, ऑफलाइन पेमेंट करते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं यूएसएसडी के द्वारा, ये कह रहा है, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ये ट्रू, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। किसी भी मोबाइल फ़ोन का मतलब यहाँ पर देखिए भाई कुछ क्वेश्चन में गलती हो गई है। यहाँ पर मतलब दिया गया किसी भी मोबाइल फ़ोन का I M E I I M E I international mobile equipment identity, ठीक है, I M E I number check करने के लिए कोड क्या है? तो इसमें राइट आंसर हमारा जो होगा वो होगा star hash zero six hash हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। मैक्सिमम जूम इन इम्प्रेस, मतलब मैक्सिमम जूम कितना होता है इम्प्रेस प्रोग्राम में? तो इम्प्रेस में मैक्सिमम जूम जो हमारा होता है वो होता है तीन हज़ार प्रतिशत होता है, ठीक है। और जो मिनिमम होता है वो मिनिमम होता है हमारा पाँच प्रतिशत, मिनिमम जो होता है वो होता है पाँच प्रतिशत, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
इम्प्रेस में खुलने वाले खुलने वाले इलेक्ट्रॉनिक पेज को क्या कहते हैं? तो इम्प्रेस में खुलने वाले इलेक्ट्रॉनिक पेज को यहाँ पर वाले रहेगा, खुलने वाले इलेक्ट्रॉनिक पेज को क्या कहते हैं? वो स्लाइड कहते हैं, ठीक है। और राइटर में जो खुलता है पेज उसको डॉक्यूमेंट फाइल कहते हैं, काल्क में जो खुलता है उसको हम स्प्रेडशीट कहते हैं, ठीक। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा स्लाइड, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। किस व्यू के द्वारा प्रत्येक स्लाइड को व्यवस्थित करते हैं? तो यहाँ पर व्यू पूछ रहा है इम्प्रेस में, तो वो राइट आंसर हमारा होगा slide sorter. Slide sorter view के द्वारा हम प्रत्येक स्लाइड को व्यवस्थित कर सकते हैं, आगे पीछे सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। थ्री डी प्रिंटर के जनक कौन है? तो इसमें से थ्री डी प्रिंटर के जनक जो है वो हमारे राइट आंसर हो जाएगा भैया इसमें चक हल। चक हल को थ्री डी प्रिंटर का जनक कहा जाता है। और थ्री डी प्रिंटर क्या होता है? ये क्या करता है, किसी भी डिजिटल फाइल को, किसी भी डिजिटल फाइल को मतलब कन्वर्ट करता है किसमें, फिजिकल। ये क्या करता है, किसी भी डिजिटल फाइल को फिजिकल ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करता है, मतलब एक वस्तु बना देता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेफ्ट का पूरा नाम क्या है? वैसे नेफ्ट का पूरा नाम यहाँ पर होगा नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा पहला वाला, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेफ्ट से पेमेंट करने का टाइमिंग क्या है? वैसे नेफ्ट से आप पैसा कब कब भेज सकते हैं या कितने बजे से कितने बजे के बीच में भेज सकते हैं? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो है नेफ्ट से पैसा भेजने का टाइमिंग होता है सुबह आठ ए एम से सात पी एम तक, मतलब सुबह आठ बजे से लेकर के शाम सात बजे तक, और वो भी कब, जिस दिन आपका बैंक खुला होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यूपीआई से हम ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं। जैसा कि पिछले क्वेश्चन में हमने बताया था, यूपीआई से ऑनलाइन पेमेंट होता है और यूएसएसडी से क्या होता है, ऑफलाइन पेमेंट होता है। तो यूपीआई से हम ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर राइट आंसर हमारा हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि ऑनलाइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्यूआर कोड का इस्तेमाल पहली बार कब किया गया था? तो इसमें राइट आंसर हमारा हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में क्यूआर कोड का पहली बार इस्तेमाल किया गया था। और क्यूआर कोड का पूरा नाम होता है क्विक रिस्पॉन्स होता है, क्विक रिस्पॉन्स, ठीक है। अब यहाँ पर ये बात आती क्यूआर कोड का निर्माण किस देश में हुआ था? ये जापान में हुआ था। सबसे पहले इसका प्रयोग कहाँ किया गया था? जापान कंट्री में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ट्विटर पर अपना अकाउंट बनाने के लिए पैन कार्ड की आवश्यकता होती है, तो ये बिल्कुल फॉल्स है, हमें किसी भी प्रकार के पैन कार्ड की ज़रूरत नहीं होती है ट्विटर में अकाउंट बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लास्ट हमारा क्वेश्चन जो है वो है पैन कार्ड का पूरा नाम क्या है। इसमें साथियों कंफ्यूजन क्या होता है, कभी-कभी पैन नेटवर्क पूछ लेता है तो वहाँ पर पर्सनल एरिया नेटवर्क होगा, लेकिन यहाँ पर पैन कार्ड पूछा है तो यहाँ पर पैन कार्ड का पूरा जो नाम होता है वो होता है परमानेंट अकाउंट नंबर, अस्थाई खाता नंबर होता है, ठीक है। तो ये हमारे ट्रिपल सी के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we.